Good morning all of you. See, I already gave you introduction of rupees and paise. Now today I am going to learn you conversion of rupees and paise. Okay? तो मैं आपको आज ये बताने वाली हूँ कि रुपीस को पैसे में और पैसे को रुपीस में कैसे कन्वर्ट करते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए आपको एक रिलेशन दिया गया है, one rupee is equal to hundred paise. क्या है? Speak along with me. One rupee is equal to hundred paise. Okay, तो यहाँ पे देखिए ये नोट है, to convert rupees and paise into paise. क्या है? To convert rupees and paise. Rupees and पैसे को पैसे में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे? रुपीज को रिमूव करेंगे, ये इसको बोलते हैं रुपीज। रुपीज को रिमूव करेंगे एंड डॉट को भी रिमूव करेंगे और पैसे का पी हम एंड में लिखेंगे। तो कैसे होगा देखिए, यहाँ पे है फोर रुपीज फिफ्टी पैसे। इसको न्यूमेरिकल फॉर्म में कैसे लिखते हैं, फिगर में कैसे लिखते हैं? रुपीज सिंबल बनाना है रुपीज का, then four rupees यहाँ पे लिखेंगे सिर्फ फोर, फोर रुपीज का लिखेंगे फोर, यहाँ पे डॉट रखेंगे और डॉट के बाद आएगा फिफ्टी पैसे। ओके, सो इसको हमें पैसे में कन्वर्ट करना है तो हम क्या करेंगे, ये रुपीस को निकाल देंगे, ये डॉट को भी निकाल देंगे और उसके बाद लिखेंगे पी। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे अगर ये डॉट नहीं रहेगा तो क्या हो जाएगा, ये फोर हंड्रेड फिफ्टी और ये रुपीस भी निकल जाएगा तो क्या रहेगा फोर हंड्रेड फिफ्टी और उसके बाद आएगा पी फॉर पैसे। ओके, सो यहाँ पे क्या है थ्री रुपीज सेवेंटी फाइव पैसे। तो इसको हम फिगर में कैसे लिखेंगे, रुपीज थ्री पॉइंट सेवेंटी फाइव और इसे हमें लिखना है अभी पैसे में, तो क्या करेंगे, रुपीज को रिमूव कर देंगे, then three ए डॉट है उसको भी निकाल देना है, उसके बाद क्या है सेवेंटी फाइव और बाद में लिखेंगे पी फॉर पैसे। ओके, तो ये क्या हुआ, रुपीज और पैसे दोनों जब होते हैं तो उसको पैसे में कैसे कन्वर्ट करना है, ये हो गया। Okay, so here to convert rupees into paise, यहाँ पे क्या कन्वर्ट करना है, सिर्फ अगर रुपीज है तो आपको पैसे में कैसे कन्वर्ट करना है, उसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है। सो, यहाँ पे है रुपीज टू, सो टू को हम क्या करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। हंड्रेड से जब मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है, जो भी डिजिट है उसके बाद टू जीरो आ जाते हैं। सो यहाँ पे होगा टू हंड्रेड पैसे। ये रुपीज निकालना आपको नहीं भूलना है। ओके, अगर हमारे पास रुपीज और पैसे दोनों है तो क्या करेंगे? रुपीज और डॉट को रिमूव करके उसके बाद पी फॉर पैसे लिखेंगे। और अगर ओनली रुपीज है तो क्या करेंगे? हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए, here I have some examples. See, rupees eight, यहाँ पे है जीरो तो हम इसे क्या बोलेंगे? रुपीज एट। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे? रुपीज निकाल देंगे। निकाल दिया, चलो। और क्या आया अभी? एट, एट लिखा, फिर आया डॉट, उसको निकाल देना है। उसके बाद क्या आया? दो जीरो, तो हम यहाँ पे लिखेंगे दो जीरो और बाद में क्या लिखना है? पी लिखना नहीं भूलना है क्योंकि हमने इसको पैसे में कन्वर्ट किया है। ओके, अभी इसको आपको क्या करना है? पैसे में कन्वर्ट करना है तो आप क्या कर सकते हो? Eight multiply by hundred, eight multiply by hundred क्या मिलेगा आपको? एट हंड्रेड पैसे मिला, सेम आंसर। ओके, यहाँ पे देखिए रुपीज रिमूव करो, twenty one, then dot remove किया और क्या बचा? नाइन्टी। यहाँ पे लिखो नाइन्टी, यहाँ पे क्या लिखना है? पी फॉर पैसे। Then ये रिमूव करो, थर्टीन, डॉट रिमूव किया थर्टी और पी फॉर पैसे। थ्री डॉट निकाला जीरो फाइव और पी फॉर पैसे। रुपीज रिमूव करो फोर्टीन, डॉट निकाल दिया, then twenty five पैसे। Okay, understood, very good. क्या सीखा हमने? रुपीस को पैसे में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अभी हम सीखेंगे पैसे को रुपीस में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, to convert paise into rupees count two digits from the right and put a dot there, write rupees at the beginning. क्या करना है? ये जो भी पैसे हमें दिए गए हैं उसमें राइट से one and two digit count करने हैं, उसके बाद रखना है डॉट। देखिए यहाँ पे रखा है वन टू डिजिट के बाद डॉट रखा है और आगे क्या लिखना है? रुपीस लिखना है और पैसे को निकाल देना है। तो यहाँ पे क्या होगा? वन एंड टू डॉट कहाँ पे आएगा? यहाँ पे डॉट आएगा, टू पॉइंट सेवेंटी होगा। ओके, पैसे को निकाल देंगे, यहाँ पे लिखेंगे रुपीस। ओके, then यहाँ पे क्या होगा? एट पॉइंट जीरो जीरो रुपीज यहाँ पे ऑलरेडी हमें दिया है। यहाँ पे सेवन टू पॉइंट जीरो फाइव, तो यहाँ पे आएगा point. Okay, see here I have some example also.
Look at here, first क्या करेंगे हम, लिखना है यहाँ पे Rupees. ओके, then पैसे को निकाल देना है। निकाल दिया। ओके, मैं अभी के लिए यहाँ पे क्रॉस कर देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए। फिर क्या करना है, टू डिजिट राइट साइड से काउंट करने हैं। ये first one, second one, then यहाँ पे रखेंगे हम ऐसे डॉट। क्या हुआ, सेवेंटी पॉइंट नाइनटी। ओके, समझ में आया आपको? फिर से ये पैसे को नाइन हंड्रेड पैसे को रुपीस में कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पे लिखूंगी rupees, then two digit count करेंगे। कहां से, राइट साइड से, वन टू। कहां पे डॉट आएगा, नाइन के बाद। तो यहाँ पे लिखूंगी नाइन पॉइंट जीरो जीरो। फिर पैसे को निकाल देंगे, रुपीस रखेंगे, यहाँ पे रखेंगे वन टू। कहाँ पे डॉट आएगा, यहाँ पे नाइन्टी नाइन के बाद dot, ninety nine dot ninety five. Okay, then four hundred forty paise is equal to how many rupees, यहाँ पे लिखेंगे rupees, then one and two, four के बाद आएगा डॉट, फोर पॉइंट फोर्टी। उसके बाद क्या होगा, थ्री हंड्रेड फिफ्टीन पैसे is equal to rupees three point fifteen. Okay, ये जो भी एग्जाम्पल मैंने करवाए वो है आपकी एक्सरसाइज नंबर वन नाइन पॉइंट वन के एग्जाम्पल। ओके, तो जो भी बाकी है वो आपको खुद से करने हैं और मैं आपको क्वेश्चन नंबर वन भी सिखाती हूँ। See here on page number one hundred forty five, exercise number nine point one. Okay, complete the table. यहाँ पे क्या है, पैसे में अमाउंट दिया है, रुपीस में भी दिया है और वर्ड में भी दिया है। So first one is two hundred twenty पैसे, उसको रुपीस में कैसे लिखते हैं, रुपीस पैसे निकल जाएंगे, टू वन टू, टू डिजिट के बाद आएगा डॉट, सो यहाँ पे होगा two point twenty rupees. Okay, so इसको हम कैसे लिखेंगे, टू रुपीज वर्ड में कैसे लिखेंगे, टू, कितने रुपीज है यहाँ पे, टू रुपीज। ओके, और कितने पैसे है, डॉट के बाद जो आता है वो है हमारे पैसे, कितने हैं, ट्वेंटी, ट्वेंटी पैसे। ओके, then इसको रुपीज में, ये पैसे में दिया गया है, पी फॉर पैसे, इसको मुझे लिखना है रुपीस में, तो यहाँ पे मैं लिखूंगी रुपीस। कितने डिजिट काउंट करने हैं, टू, वन एंड टू, dot कहाँ पे आएगा, सेवेंटी फाइव के बाद, सेवेंटी फाइव पॉइंट फिफ्टी। सो इसको वर्ड में भी लिखना है मुझे, कैसे करूंगी, सेवेंटी फाइव रुपीज।
सेवेंटी फाइव rupees कितने पैसे हैं? फिफ्टी, फिफ्टी पैसे। ओके, यहाँ पे देखिए कितना दिया है, वर्ड में दिया है, पैसे में और रुपीस में हमें लिखना है। टेन रुपीस टेन पैसे, तो रुपीस आएंगे डॉट के पहले और पैसे आएंगे डॉट के बाद। तो मैं यहाँ पे लिखती हूँ रुपीस कितने हैं, टेन, फिर रखूंगी डॉट और डॉट के बाद क्या आएगा, टेन पैसे। इसको मुझे पैसे में लिखना है तो मैं क्या करूंगी, रुपीस निकाल दूंगी, डॉट भी निकाल दूंगी और बाद में लिखूंगी पी फॉर पैसे, तो होगा टेन टेन पैसे। समझ में आया सबको? ओके, तो ये दोनों आपको अपने हिसाब से सॉल्व करने हैं और अगर समझ नहीं आए तो आप मैम से भी पूछ सकते हैं। ओके, और एक चीज और है जो मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये मैंने आपको ऑलरेडी सॉल्व करवा दिया है और ये सब आपके होमवर्क के लिए है। Okay, bye, have a good day.